नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं THE INSIDE STORY। तो Sharad Pawar जी की आज बात करेंगे इस शो में। आखिरकार उन्होंने पलटी क्यों मारी है, क्यों पलट रहे हैं Sharad Pawar, उनका गेम प्लान क्या है, आज ये जानने की कोशिश करेंगे, इसके पीछे की INSIDE STORY जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे बीच है। संजीव जी, देखिए, इंटरव्यू हुआ, बहुत सारी बातों का जिक्र हो गया, लेकिन इतना बड़ा नेता, मतलब विपक्ष का एक तरह से कहें चाणक्य, वो कुछ ना कुछ दूर की बात सोच रहा है, वो ऐसे ही हल्केपन में इन बातों का जिक्र नहीं कर रहा है। क्या है पीछे इसके?
आ, लोगों की स्मृतियों को थोड़ा और पीछे लेके चले हम।
हम्म।
और साल 2014 जब सरकार बनी थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, तो उस वक्त पत्रकारों ने मोदी जी के बारे में पवार साहब से पूछा था, मई की बात है, तो उन्होंने ये बात कही थी कि यूपीए के जितने भी तमाम नेता इस वक्त हैं, उन तमाम नेताओं में से सबसे बेहतर इक्वेशन, सबसे बेहतर संबंध उन्हीं के हैं प्रधानमंत्री मोदी से।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसा उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा था। साल 2014 की बात है ये। ये उस व्यक्ति का कथन था जो 1999 से
हम्म।
कांग्रेस के साथ था
हम्म।
और 15 साल गुजारने के बाद वो दोनों यूपीए सरकारों में मंत्री रहे, बहुत ओहदेदार रहे, उसके बाद वो ऐसी बात कह रहे थे।
हम्म।
लोगों ने सोचा कि इसका आधार क्या है, आखिर ऐसा वो कैसे कह सकते हैं, चीफ मिनिस्टर गुजरात के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं तो उनका क्या पहले से कैसे हो सकता है, क्योंकि वो तो हमेशा कांग्रेस और यूपीए गठबंधन के करीब रहे।
हम्म। हम्म।
तो उसकी वजह तो बहुत मुश्किल नहीं थी टटोलना, वो थी Adani Group.
हम्म।
Adani Group और पवार साहब का बहुत पुराना रिलेशनशिप रहा है।
हम्म।
और गौ, और गौतम अडानी जो अडानी समूह के मालिक हैं, उनके आ, जो उद्योग में सतत उनकी जो बढ़ोतरी रही है, उसके बड़े प्रशंसक रहे हैं Sharad Pawar.
हम्म। हम्म।
Sharad Pawar आ, आ, और उनकी मुलाकात, अडानी और आ, Sharad Pawar की मुलाकात के बाद ही कहते हैं कि मोदी जी और पवार साहब की मुलाकात 2014 में हुई थी।
हम्म।
जुलाई की कहानी बताते हैं कि पहले वो मिले थे, फिर जाकर के, यानी कि आधार जो है, कैसे वो जानते हैं बेहतर, कैसे इक्वेशन बेहतर थे, वो दरअसल अडानी समूह के मालिक गौतम अडानी के जरिए।
हम्म। हम्म।
और अमूमन माना यह जाता है कि कभी-कभी आप आ, किसी बिजनेस हाउस के गांधी जी भी डालमिया और बिरलास के करीब थे, वो लोग कंट्रीब्यूट करते थे उनकी राजनीति में, मददगार थे देश को आज़ाद कराने के।
हम्म हम्म
तो पवार साहब ने अपनी जो उनकी जीवनी है,
हम्म।
मराठी में जीवनी लिखी है, उसमें उन्होंने अडानी समूह का वर्णन किया है।
अच्छा।
और उसमें उन्होंने तारीफ की है गौतम अडानी की और कहा है कि ये इन्होंने स्वाद अपनी मेहनत से और और अपनी अपनी वो कह सकते हैं कि जो बिजनेस एक्यूमन होता है, समझदारी जो बिजनेस की होती है, उससे इतना बड़ा समूह उन्होंने खड़ा किया है।
हम्म हम्म हम्म
ये तमाम बातें उन्होंने अपनी उस किताब में लिखी है जो जीवनी में है। तो बहुत आसानी से समझ में आता है कि जो दूरी महसूस करते हैं दूसरे दल
हम्म
अडानी समूह से और प्रधानमंत्री मोदी से, वो साल 2014 से ही NCP प्रमुख sharad pawar नहीं महसूस कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो आज जब हम कहते हैं कि वो पलट रहे हैं क्या, दरअसल वो पलटना जो है, अलटना पलटना, वो 2014 में ही शुरू हो गया था।
लेकिन जिन संबंधों को लेकर कांग्रेस सवाल करती है या फिर राहुल गांधी सवाल करते हैं, वो तो 2014 के बाद के हैं, जब सत्ता में आते हैं और वो कहते हैं कि देखिए 2014 में कितनी वेल्थ थी और पिछले तीन चार साल में देखिए किस तरह से बढ़ गए हैं, ये दे दिया वो दे दिया, देश का ये दिए दे रहे हैं।
हाँ, ये राहुल गांधी का मानना है, लेकिन sharad pawar का ऐसा मानना नहीं है।
हाँ, राहुल गांधी कहते हैं।
तभी तो उस आ, उस उस किताब में जो उनकी जीवनी है, उन्होंने किसी को आप ऐसी जगह तो देते नहीं हैं।
हम्म हम्म
तो आप ये समझ लें कि प्रधानमंत्री मोदी और NCP चीफ sharad pawar के जो रिश्ते रहे प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी जी के, तो वो बड़े कॉर्डियल रहे और उसका एक कॉमन लिंक थे गौतम अडानी।
हम्म हम्म हम्म
ये कहानी का एक सिरा है जिसके बारे में कम लोग जानते हैं।
हम्म
उनके पावर प्रोजेक्ट्स अडानी जी के सबसे विश्वासपात्र जो हैं पार्टी में कहे जाते हैं प्रफुल्ल पटेल sharad pawar के, उनके गोंडिया में लगा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
गोंडिया से वो चुनाव लड़ा करते थे। दो पावर प्रोजेक्ट महाराष्ट्र में लगे हैं अडानी समूह के।
हम्म हम्म
और पावर के क्षेत्र में अडानी का बहुत काम है और उन्होंने इंटरव्यू में बोला भी
हम्म
कि पावर के एनर्जी के क्षेत्र में जो काम किया है अडानी ने, पेट्रोकेमिकल के क्षेत्र में जो काम किया अंबानी ने, वो तो किसी से कहाँ छुपा हुआ है।
हम्म
तो बहुत तारीफ उनका इन दो उद्योग समूहों के लिए है, इनसे उनके बहुत अच्छे संबंध रहे हैं।
हम्म
अब इसका राजनीतिक पक्ष देखिए। साल 2014 में चुनाव होते हैं विधानसभा के महाराष्ट्र में और चारों दल अलग अलग लड़ जाते हैं। वहाँ चार दल हैं, शिवसेना, बीजेपी, कांग्रेस, NCP.
हम्म हम्म
ये चार दल अलग अलग लड़ते हैं, जबकि हमेशा गठबंधन लड़ते थे कांग्रेस, NCP और बीजेपी शिवसेना। और देवेंद्र फडणवीस साहब 2014 में उनकी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी इमर्ज करती है और वो मुख्यमंत्री बना दिए जाते हैं, लेकिन आंकड़े हैं कम, आंकड़े कम हैं।
हम्म।
तो वो जो 22 का आंकड़ा था, 22 लोग कम पड़ रहे थे, तो लोग भूल गए हैं वो आए कहाँ से थे।
हम्म।
आउटसाइड सपोर्ट NCP ने ही तो दिया था उस वक्त फडणवीस साहब को मुख्यमंत्री बनाने में
हम्म। हम्म।
किसने मदद किया था? NCP का आउटसाइड सपोर्ट था और काफी दिनों तक रहा, कोई विश्वास मत नहीं हुआ कि आइए भाई अपना बहुमत साबित कीजिए।
हम्म।
सबको पता था कि बहुमत अगर साबित आपने करवाया तो बहुत अच्छे से फडणवीस बहुमत प्राप्त कर लेंगे। फिर धीरे धीरे उन्होंने अपने तरीके से बहुमत कर भी लिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन वहां देखिए संबंध तो आपके उसी वक्त उजागर हो गए थे, क्योंकि वो स्वतंत्र थे, वो किसी को भी सपोर्ट कर सकते थे, वो गठबंधन में तो लड़े नहीं थे, तो प्रीपोल अलायंस का तो कोई मसला था नहीं।
हम्म। हम्म।
सब लोग अलग अलग लड़े थे और अलग अलग लड़ करके जितनी उनकी सीटें आई थी उनसे उन्होंने देवेंद्र फडणवीस को मुख्यमंत्री बनाने में और पहला महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस भारतीय जनता पार्टी के कोटे से बने।
हम्म। वो तो नौ साल पुरानी बात हो गई। हाँ, एमवीए तो बाद में बना।
अब आप देख लीजिए एमवीए के जो गठन की कहानी है 2019 की में,
हम्म। हम्म।
उसके पहले ठीक क्या हुआ था? उसके ठीक पहले जब चुनाव हुए तो इस बार साथ लड़े शिवसेना और बीजेपी वाले,
हम्म। हम्म।
शिवसेना और बीजेपी साथ लड़े, लेकिन साथ रह नहीं पाए,
हम्म।
साथ रह नहीं पाए क्योंकि मुख्यमंत्री की कुर्सी के सवाल पर हो गई लड़ाई, महत्वाकांक्षाएं हावी हुई तो लड़ाई हो गई।
कुछ महत्वाकांक्षाएं। हम्म। हम्म। हम्म।
तो एमवीए बनवाने में पवार साहब ने भूमिका निभा दी, इतना बड़ा कद है उनका।
हम्म। हम्म।
तो महाराष्ट्र में उन्होंने इम्पॉसिबल को जोड़ा, शिवसेना कोई कांग्रेस से कभी जुड़ जाएगी सोच नहीं सकते थे।
और एमवीए से पहले वो खुद सरकार में भी शामिल होने जा रहे थे, वो एक अलग <laughs>
और नहीं, वो एमवीए बन चुका था और अचानक से उनके भतीजे ने वो लेट नाइट सूप और अजीत पवार और देवेंद्र फडणवीस की सरकार बन गई,
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
सरकार बन गई। अब वो कुछ दिनों की सरकार रही तो उस बारे में पीछे अभी हाल में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री, तब के मुख्यमंत्री, उन्होंने कहा
फडणवीस जी। हम्म।
कि the senior Pawar also had an idea.
तो ऐसा नहीं था कि अजीत पवार का ही वो किया धरा था कि वो रातों रात बन गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये फडणवीस कह रहे हैं, ये हम नहीं कह रहे हैं, आप नहीं कह रहे हैं कि उनको भी इस बात का इल्म था कि अजीत पवार रातों रात पलट जाएंगे और वो फडणवीस जी की सरकार बनवा देंगे।
हम्म। और नहीं, ऐसा तो हो नहीं सकता था ना कि अजीत पवार कुछ करें और sharad pawar जी के आ, मतलब उनकी इच्छा ना हो और कुछ कर डालें।
हाँ, उस समय तो इम्प्रेशन ये दिया गया कि बहुत शॉक्ड हैं पवार साहब और पवार साहब इसको बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं, रातों रात कैसे हो गया।
हाँ। हम्म, हाँ। हम्म।
और उसके बाद हमने देखा कि कैसे वो वापस आए और फिर यहाँ एम वी ए महाविकास अघाड़ी बनी और वो चलने लगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब तक चली जब तक कि ये मामला सामने एकनाथ शिंदे वाला नहीं आ गया और एकनाथ शिंदे वाला मामला।
हम्म।
अब आ जाइए मौजूदा <clears throat> मौजूदा जो स्थिति है वो ये है महाराष्ट्र में कि एकनाथ शिंदे हैं तो मुख्यमंत्री
हम्म।
और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हैं, जबकि वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं और उनके मुख्य हाँ हाँ उनके मुख्यमंत्री के रहते रहते ये तो सिर्फ मंत्री ही थे ना, तो ये तो अजीब चीज़ हुई, तो बन गए।
हम्म। उनका डिमोशन हो गया। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है,
हम्म।
मामला शिंदे जी का मामला सुप्रीम कोर्ट चल रहा है और इस तरह के मामलों में फैसला कोई बहुत सेकंड गेस नहीं कर सकता है।
हम्म।
हो सकता है सुप्रीम कोर्ट मान ले कि जो पार्टी तोड़ी गई वो सही तोड़ी गई, भाई चुनाव आयोग ने तो मान ही लिया है, तभी तो सिंबल दे दिया है, धनुष बाण इनके पास है, लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट से तय होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए कि मान लेता है तब तो सब कुछ सही रह जाएगा, लेकिन अगर उनके एमएलए डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं,
हम्म। हम्म।
अगर शिंदे साहब के एमएलए डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो सरकार में तो अभी देरी है, चुनाव में तो अभी देरी है, तो सरकार तो गिर जाएगी,
हम्म। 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 हम्म।
सरकार तो गिर जाएगी। अगर शिंदे साहब के एमएलए डिस्क्वालीफाई सुप्रीम कोर्ट से हो गए तो फिर तो चुनाव होंगे, तो बहुमत तो नहीं रहा,
हम्म। हम्म। फिर सपोर्ट चाहिए, तो फिर सपोर्ट तैयार हो गया है।
तो फिर सपोर्ट चाहिए।
तो ये क्या
तो ये सपोर्ट आज जो संभावना बन रही है ये तो 2014 में कार्यान्वित हो चुका है।
हम्म। हाँ। <laughs> लेकिन, लेकिन क्या इतना इजी है?
<laughs>
क्योंकि चलिए ठीक है, जितनी बातें कही गई sharad pawar जी की तरफ से, वो एक तरह से लगा कि चलिए अडानी साहब से करीबी रही होगी इसलिए उन्होंने ये बातें कही, या फिर उन्होंने, आपने बताया अपनी जीवनी में उस बात का जिक्र भी किया, इसलिए कही होगी। लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जा रहे हैं या फिर उनका सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसा उन्होंने नहीं कहा।
बिल्कुल नहीं कहा। देखिए, पवार साहब के बारे में ये बोला जाता है कि वो दोस्तों को करीब रखते हैं, दुश्मनों को और ज़्यादा करीब रखते हैं और दोनों को अपने बारे में गेस करता हुआ छोड़ देते हैं, पास ला करके और समझने ही नहीं देते हैं कि वो क्या करने वाले हैं।
हम्म। मझधार में गेस करिए। हम्म, हम्म,
He keeps friends closer, close, enemies closer and keeps and leaves them guessing.
hmm, hmm,
तो अब प्रश्न ये है कि अब समझ में बीजेपी को भी इस वक्त नहीं आ रहा होगा कि जो कह दी गई है बात तो वो क्या फाइनल है,
हम्म, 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 हम्म,
क्या वो आ रहे हैं, या फिर, या फिर ये बार्गेनिंग है।
हम्म,
अभी तो एमवीए को बार्गेनिंग करना है ना, अड़तालीस सीटें हैं वहां पे, तो कांग्रेस तो सहम गई।
हम्म, हम्म,
अब कांग्रेस पवार को साथ रखने के लिए बार्गेनिंग चिप उसका डाउन हो गया,
हम्म,
तो क्या ये बार्गेन करने के लिए कह दिया गया?
हम्म,
बेहतर सीटें मिलेंगी, ज्यादा संख्या में लोग जीत करके आएंगे, क्योंकि वो कॉम्बिनेशन बहुत मजबूत है।
हम्म,
लोग कहते हैं कि एमवीए का जो कॉम्बिनेशन है, जिसमें NCP भी है, जिसमें शिवसेना भी है, जिसमें कांग्रेस भी है, तो ये ज़मीन पे बहुत मजबूत है।
हम्म, हम्म,
ये बीजेपी की चिंता है। तो अगर पवार साहब ने अब देखिए कि कैसे अपनी स्थिति एक झटके में कर ली, ऐसा लग रहा है कि महाराष्ट्र की राजनीति वही तय करेंगे।
हम्म,
इधर गए बीजेपी की तरफ
हम्म,
तो बीजेपी का पलड़ा भारी,
ये नीतीश वाला हाल हो गया है।
<laughs> उससे भी बेहतर। और इधर अगर चले आए तो एमवीए की जान में जान आएगा महाविकास अघाड़ी के, कि इनके बिना तो हम बहुत मुश्किल में पड़ा जाते।
हम्म, हम्म,
तो भाई ये जो मांगेंगे दो, जितनी सीटें मांगेंगे दो।
हम्म, हम्म,
तो इन्होंने या तो एक बार्गेनिंग चिप के लिए ये बात कही है, या फिर आने वाले दिनों की तस्वीर सामने आ गई है। देखिए पवार साहब, भगवान उनको लंबी उम्र दे, लेकिन अपने राजनीतिक जीवन के छठे दशक में हैं। भयंकर बीमारी झेल करके वो इतनी दूर आए हैं और इसलिए उनको सलाम, क्योंकि जिस जिजीविषा का उन्होंने परिचय दिया है वो कम लोग दे पाते हैं। पर अब इसके बाद जो राजनीति है उनके पार्टी की, जब वो थोड़े शिथिल होंगे तो किधर जाती हुई दिखाई पड़ती है।
हम्म,
उनके दो राजनीतिक वारिस हैं, बिटिया उनकी सुप्रिया सुले,
हम्म,
और वो लगातार बारामती से सांसद हो रही हैं,
हम्म,
और उनके बेटे अजीत पवार।
हम्म,
अब अजीत पवार साहब तो lock stock and barrel head over heels BJP के साथ हैं, वहीं चले गए थे, चले गए थे।
हम्म, पहले ही चले गए थे। हम्म, हम्म,
अभी भी वो फडणवीस के बारे में इतना उनका असम्मान रहता है, फडणवीस उप मुख्यमंत्री जो हैं, है ना, और उनके लिए उनको बड़ा सम्मान रहता है, उनकी मित्रता भी बहुत अच्छी है।
हम्म, हम्म,
और जाहिर है कि जब उनके लिए सरकार उन्होंने बनवाया था तो तो ये जलन भी होता है, दिल जलता भी है एमवीए वालों का ये आप अजीत पवार, आप हमारे नेता हैं, विपक्ष के नेता हैं आप, आप ही नेता हैं हमारे, और आप जो है वो फडणवीस साहब पर अटैक ही नहीं करते हैं।
हम्म, <laughs> हम्म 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 हम्म
अभी ईवीएम की बैठक पवार साहब ने ली, सभी दलों को इकट्ठा किया, ईवीएम के बारे में कंफ्यूजन है इसको, ईवीएम सारे विपक्षी दल को जमा कर लिया ईवीएम के सवाल पर पवार साहब ने दिल्ली में अपने घर पे।
हम्म हम्म
ये बयान देने के पहले सारे विपक्षी दल, अब विपक्षी दल तो आज किसी भी वजह से अगर जमा हो जा रहे हैं तो वो खबर बन जा रही है।
हम्म हम्म
उन्होंने जमा किया और कहा ईवीएम पर शक है, गड़बड़ है मामला, अगर शक है तो आप लीजिए। आज ही बयान आ गया है अजीत पवार का कि जो लोग हारते हैं चुनाव वही ईवीएम पे सवाल खड़े करते हैं।
हम्म लेकिन
तो अजीत पवार साहब तो ऑलरेडी बीजेपी की साइड लेते हैं।
हम्म हम्म
सुप्रिया जी भी बहुत यूपीए का साइड लेती हूँ ऐसा तो कभी दिखा नहीं, राहुल गांधी के साथ खड़ी दिखाई पड़ी हूँ ऐसा तो हुआ नहीं, कभी पूरा संसद सत्र मैंने देख लिया, कभी कोई यूपीए के पक्ष में बयान दे रही हूँ ऐसा तो कभी हुआ नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो क्या एक तस्वीर बन रही है जिसमें धीरे धीरे NCP अपने वजूद को मजबूत करने की गरज से, क्योंकि अब कैसे मजबूत होगी, तो वो धीरे धीरे उस जगह को भरना चाह रही है जिसको शिवसेना ने खाली किया है, यानी कि बीजेपी के एक सहयोगी को की सीट खाली है आज वहां,
हम्म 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 हम्म
और वो छिन्न भिन्न टूट फूट होकर के वो इधर आ गए हैं, है ना।
हम्म
और शिंदे साहब की अगर फर्ज करें एक मिनट के लिए कि अगर वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, उनकी सदस्यता चली जाती है पॉइंट वन परसेंट, तो राजनीतिक पतन भी हो जाएगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म
उस स्थिति की तैयारी कर रहे हैं क्या पवार साहब? उसको भर देंगे। और अगर नहीं भी होता है तो लोग यही कहते हैं कि देखिए देर सवेर शिवसेना तो उद्धव आदित्य और बाला साहब के वंशजों की ही होगी, उस पार्टी का स्ट्रक्चर ऐसा है, लोगों की आस्था ऐसी है, तो वो तो वही होने वाला है।
हम्म हम्म
तो शिंदे साहब जाएंगे कहाँ? शिंदे साहब तो वहाँ के सबसे टॉप पोस्ट पर बैठ गए, तो अब तो नीचे ही आना है।
हम्म हम्म हम्म
तो वो जो जगह खाली होने जा रही है उस जगह के लिए तैयारी कर चुके क्या? अब दोनों चीज़ें समझ में आ रही है, एक तो वो जगह खाली है बीजेपी गठबंधन में, और दूसरी इस तरफ बार्गेनिंग चिप हाई हो गई एमवीए वालों के साथ।
हम्म हम्म
तो वो जैसा कि हमने अभी हम लोगों ने बात की कि वो दुश्मनों और दोस्तों दोनों को पता नहीं चलने देना चाहते हैं और सफल हो जाते हैं हमेशा कि वो सोच क्या रहे।
ये वक्त उन्होंने चुना है कि वो अपनी बात रखें और इस तरह से बार्गेनिंग वाली स्थिति और तमाम चीज़ें लेकर आएं। ये रणनीतिक तौर पर लगता है कि या फिर यूं ही बोल दिया गया?
देखिए, पहली बार पहली बार लगा था कि विपक्ष में जो वो एक छुमंतर हो जाती थी यूनिटी, वो आकार ले रही है।
हम्म। हम्म। हाँ।
It always used to prove elusive, ये जो अपोजिशन यूनिटी होता था, यह आकार लेती हुई दिखाई पड़ रही है।
हम्म। हम्म।
संसद के भीतर दिखा और संसद के बाहर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, कुछ करके, मार्च करके उन्होंने साबित किया कि हम, मतलब ऐसा नहीं है कि केवल संसद के भीतर साथ है, अब चुनाव आ रहे हैं, हम साथ रहेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस वक्त एक मेजर ऑपोजिशन पार्टी और पार्टी से बड़े उसके नेता, उनके द्वारा अगर ये बात कही जा रही है तो ये पंच है, Pawar punch straight in the face of the opposition, कि वहाँ पे मारा जहाँ पे दर्द होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तो अपोजिशन यूनिट बन, बनती हुई दिखने लगी थी और हिट वहाँ पे मारा है जहाँ पर दर्द सबसे ज़्यादा होगा और भारतीय जनता पार्टी को खुशी सबसे ज़्यादा होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसी जगह उन्होंने इस पॉइंट को चुना, आपने टाइमिंग की बात की, इस पॉइंट पर उन्होंने मारा है।
हम्म।
और रा-, राजनीति में तो आप समय कैसे पहचान लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है ना। 1999 में उन्होंने अपनी पार्टी बनाई,
हम्म।
98 में NCP, किस बात पे? फॉरेन ओरिजिन, सोनिया जी विदेश की हैं, वो हमारी नेता नहीं रह सकती हैं, नई पार्टी बना ली। तारिक अनवर, संगमा साहब और sharad pawar सब निकल गए कांग्रेस से, पार्टी बन गई।
हम्म।
1998 में इस बात पर उन्होंने पार्टी बनाई, 1999 में कांग्रेस के साथ हो गए महाराष्ट्र में,
हम्म।
और तब से साथ ही रहे 2014 तक।
हम्म।
पहले महाराष्ट्र में साथ रहे, फिर केंद्र में भी साथ आ गए और हर बार मंत्री भी रहे वो खुद।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप सोचिए कि एक साल पहले वो अलग हुए थे कि सोनिया जी के नेतृत्व में मुझे काम नहीं करना है, एक साल बाद साथ हो गए, खूब नेतृत्व में काम किया 2014 तक, क्योंकि यूपीए कन्वीनर थी सोनिया गांधी, तो उनके अंदर में तो काम करना ही करना था।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म।
तो वो समय देख करके उसकी नाजुकता को पहचानते हुए काम करते हैं और कहा जाता है कि वो असली मौसम वैज्ञानिक है।
हम्म।
राजनीति का जो मौसम होता है उसके असली ये शायद यूज हुआ करता था बिहार में रामविलास पासवान के लिए, वो भी पास्ट मास्टर थे, वो भी बहुत राजनीतिक जो निर्णय लेते थे वो हमेशा जो है बहुत सोचा समझा और आगे प्रेडिक्ट कर लेते थे, उनके बारे में यही कहा जाता था।
हम्म। पासवान जी। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हाँ, हाँ।
और वो खुद कहते भी थे कि भाई politics में आप क्यों हैं अगर आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं
हम्म।
तो फिर वोटर बन जाइए, पॉलिटिशियन अगर हैं तो आपको प्रेडिक्ट करना पड़ेगा। तो पवार साहब ने प्रेडिक्ट कर लिया है कुछ,
हम्म। हम्म।
और कुछ प्रेडिक्ट किया है, कुछ दोस्ती निभाई है।
हम्म।
गौतम अडानी को जब इतना वो मानते हैं कि वो अपनी मेहनत से उठ कर के ऊपर आए हैं और उनकी तारीफ़ें किया करते हैं, तो एक वो भी है। देखिए राजनीति बिना हकीकत है, फंडिंग के तो नहीं चलेगी ना, तो हमेशा मित्र रखने पड़ेंगे आपको उद्योग जगत में।
हम्म। हम्म।
दूसरा है कि लेफ्टिस्ट आइडिया जो है वो उससे चढ़ते हैं। उन्होंने कह भी दिया है कि ये पूरा बहुत ज़्यादा लेफ्ट ओरिएंटेशन हो जा रहा है हमारी सरकार का। हम टाटा बिरला का विरोध करते थे, हमें पता भी नहीं था हम क्यों किया करते थे।
हम्म। हम्म।
उद्योग घराने के वो विरोधी नहीं है, उनकी राजनीति में बदलाव आया है। अडानी अंबानी हमारे देश में बहुत कुछ कर रहे हैं, ये उनका कहना है।
हम्म।
<coughs> तो ऐसे में अब उनका ये स्टेप लिया जाना ये तय कर देता है कि 2024 की राजनीति में कुछ न कुछ तो बदल गया है।
हम्म।
और अगर पवार फर्ज करें कल को बीजेपी के साथ नजर आते हैं
हम्म।
तो जो ऑपोजिशन यूनिट की यूनिटी की जो एक क्रेडिबिलिटी थी, एक विश्वसनीयता थी, विश्वसनीयता थी, बड़ा झटका लगेगा उसको,
हम्म। हम्म।
वो तो छिन्न भिन्न सा हो जाएगा। हालांकि संभालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन पवार साहब चले गए इस बात को। और
अच्छा, मोस्ट सीनियर लीडर है वो, तो <coughs> उनको आकार देना था और वहीं उसको जो है भंग कर रहे हैं, एक तरह से डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो ये झटका तो खैर है ही है, लेकिन ये भी है कि अभी से वो क्योंकि क्लियर कर रहे हैं अपनी बातों को, तो क्योंकि अभी 24 में थोड़ा टाइम तो बचा ही हुआ है, तो अगर वो अभी से अपनी बातों को क्लियर कर रहे हैं तो मौका मिल जाएगा विपक्ष को कि नहीं कौन है हमारे साथ कौन नहीं है पता चल रहा है।
पर आप, आप जैसा कह रहे हैं कि उनको आकार देना था, यानी कि उनकी रसूख थी।
हम्म, बिल्कुल।
अब वो जो रसूख है उसकी तरफ से कैसे शब्द आ रहे हैं?
हम्म। <laughs>
उन, उनका, मैं एक कार्यक्रम में था तो उनके प्रवक्ता कह रहे थे कि देखिए पवार साहब ने बड़ा स्पष्ट कह दिया है, कोर्ट अगर जांच कर रहा है तो फिर क्या जरूरत है जेपीसी की।
हम्म। हम्म।
कल तक तो मैं ये बीजेपी के मुंह से सुनता था,
हम्म। हम्म।
अब मैं पवार साहब के मुंह से वही बात सुन रहा हूं कि जब कोर्ट जांच कर रही है तो फिर जेपीसी की क्या जरूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तक तो विपक्ष यही कहता था ना कि इस देश की सर्वोच्च संस्था है पार्लियामेंट, कोर्ट क्या करेगा, हम तय करेंगे, हम जो कानून बनाते हैं उसी को तो लागू करता है कोर्ट,
हम्म। हम्म। हम्म।
हम तय करेंगे कि यहाँ जेपीसी की ज़रूरत है, कैसे जांच की ज़रूरत है।
हम्म।
अब तो सत्ता पक्ष की जुबान जो है वो, वो उनकी उसकी तरह की जुबान आ, आने लग गई है और इसीलिए कहा जा रहा है कि पवार शायद पलट गए हैं।
बदल गई, हम्म। हम्म। चलिए, पवार जी पलट गए हैं, लेकिन राजनीति भी क्या ऐसे ही और पलटेगी और भी हिचकोले मारेगी आने वाले समय में, इसको लेकर भी बात करते रहेंगे। आप कमेंट करके बताइए हमें ये वीडियो कैसा लगा और जिन बातों का हमने जिक्र किया उसको लेकर आप क्या सोचते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.